फिल्मों में अपनी एक्टिंग और गानों से धूम मचाने वाले निर्हुआ और रविकिशन अब राजनीती में भी हला बोलने को तयार हैं जहां भोजपुरी फिल्म उस्तार दिनेश लाल यादव निर्हुआ ने आज बीजेपी का दामन थाम लिया है तो वही रविकिशन शुकला ने भी बीजेपी से चुनाव लटने का एलान कर दिया है बताया जा रहा है कि सियमादी तेनात योगी की मौजूदगी में निर्हुआ ने पार्टी की सदस्यता ली माना जा रहा है कि पार्टी उन्हें आजमगर्ट से अखिलेश यादव के खिलाफ चुनावी मैदान में उतार सकती है निर्हुआ और रविकिशन के साथ से जहां बीजेपी मजबूत हुई है तो महीं बॉलिवूड की रंगीला गर्ड यानि उर्मिला मातून करने भी कॉंग्रेस का दामन थाम कर पार्टी को मजबूत किया है